Namaskar Doston. दोस्तों, anupriya patel ने एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, uttar pradesh की सरकार के खिलाफ बयान देना शुरू कर दिया है। क्या anupriya patel अब एनडीए का हिस्सा बनकर नहीं रहना चाहती, या फिर बार-बार ऐसे बयान देकर सरकार के सामने असहज स्थिति पैदा करके anupriya patel दबाव बनाने की कोशिश कर रही हैं? दोस्तों याद कीजिए, सबसे पहले anupriya patel जब 4 जून के बाद परिणाम आया, उसके बाद anupriya patel सरकार को घेरती हैं। लखनऊ में आकर अपनी पार्टी का एक कार्यक्रम में वो ये कहती हैं कि हमारी सारी मांगों पर तो विचार हुए, लेकिन uttar pradesh में 69,000 शिक्षक भर्ती का मसला हल नहीं हो पाया। anupriya patel साक्षात्कार के जरिए मिलने वाली नौकरियों में आरक्षण का मुद्दा भी उठाती हैं, जिस पर यूपी सरकार की तरफ से उनको जवाब भी दिया जाता है। फिर anupriya patel ये बात कहती हैं कि narendra modi अब सरकार को एनडीए की सरकार कहने लगे हैं, ये भी इस सरकार में देखने को मिल रहा है। यानी कुल मिलाकर anupriya patel narendra modi को यह एहसास दिलाने की कोशिश करती नजर आई कि वो बैसाखियों के सहारे सरकार चला रहे हैं और uttar pradesh में मुख्यमंत्री योगी से उनकी नाराजगी का आलम कुछ ज्यादा है। जब yogiadityanath ने मिर्जापुर मंडल की समीक्षा बैठक की, उसके जनप्रतिनिधियों को बुलाया, तो उस बैठक में ना तो anupriya patel गईं और ना ही yogiadityanath की इस बैठक में उनके पति आशीष पटेल पहुंचे। यानी लगातार ऐसी बातें सामने आती हैं जिसको देखकर यह लगता है कि anupriya patel और yogiadityanath के रिश्ते तो ठीक नहीं हैं, लेकिन anupriya patel लगातार ऐसे बयान देकर दबाव बनाने की कोशिश करती रहती हैं। और अब एक बार फिर anupriya patel ने uttar pradesh में आउटसोर्सिंग का मुद्दा उठा दिया है। एक तरफ तो वो आउटसोर्सिंग का मुद्दा उठाकर yogiadityanath की सरकार को घेर रही हैं और दूसरी तरफ वो एक और मुद्दा उठा रही हैं जो narendra modi को, अमित शाह को और पूरी भाजपा को असहज कर रहा है। सबसे पहले आउटसोर्सिंग के मुद्दे की बात करते हैं। anupriya patel ने एक स्टेटमेंट दिया जिसमें उन्होंने ये बात कही कि आउटसोर्सिंग बेहद खतरनाक है, इसका कोई हल जरूर निकाला जाना चाहिए। और दोस्तों, ये कोई कही सुनी बात नहीं है, बल्कि anupriya patel ने खुद ये बयान दिया है।
उससे भी ज्यादा गंभीर बीमारी बन चुकी है ये आउटसोर्सिंग, क्योंकि आरक्षण की तो कोई व्यवस्था का पालन इस पे हो ही नहीं रहा है और ये अपना दल के लिए चिंता का विषय है। छोटी मोटी नौकरी पाने की जो गुंजाइश वंचित वर्गों के पास हुआ करती थी, अब ये आउटसोर्सिंग में चतुर्थ श्रेणी की भर्ती जो कोई ठेकेदार कर रहा है, कोई एजेंसी कर रही है, तो हमारे दबे कुचले वंचित वर्ग के लोग उससे भी वंचित।
और दूसरी तरफ दोस्तों, जिस मसले से पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी भागती रही है, जिस मसले को विपक्ष ने चुनाव में मुद्दा बनाया और आखिरकार वो हथियार बना, यानी जातिगत जनगणना। अब anupriya patel भी जातिगत जनगणना की वकालत कर रही हैं। anupriya patel का यह कहना है कि देश में कितने पिछड़े हैं, कितने अति पिछड़े हैं, कितने दलित हैं, इसका एक सही डेटा, इसकी एक सही संख्या सरकार के पास होनी चाहिए, इसलिए जातिगत जनगणना बेहद जरूरी है।
क्या जाति जनगणना जरूरी नहीं है? हमारे देश की सामाजिक संरचना का आधार विभिन्न जातियां और देश में हजारों वर्षों से हैं। क्या हमें उनकी सही संख्या, सही गिनती नहीं मालूम होनी चाहिए? और ये केवल जातीय जनगणना से ही संभव है। किसी भी दबे कुचले हाशिए पर पड़े हुए जाति समूह को यदि अधिकार, सम्मान, भागीदारी सुनिश्चित करनी है तो उसकी संख्या का अधिकृत आंकड़ा होना ही चाहिए।
अब दोस्तों, जब anupriya patel लगातार अपनी ही सरकार को, जिस सरकार का वो हिस्सा है, जिस सरकार का हिस्सा उनके पति हैं, उनके कई विधायक हैं, अब Anupriya अपनी उसी उत्तर प्रदेश की योगी सरकार को, दिल्ली की narendra modi की सरकार को घेर रही हैं और असहज कर रही हैं, तो ऐसी स्थिति में अखिलेश यादव भी मौके से चूके नहीं और उन्होंने कहा कि anupriya patel को फौरन एनडीए छोड़ देना चाहिए।
अभी सुनने में आ रहा है एक मंत्री जी चिल्ला रही हैं कि आरक्षण खत्म हो गया। अच्छा, आप खुद सोचिए, सरकार में भी रहेंगे और आरक्षण की भी बात करेंगे, तो जिन्हें आरक्षण की चिंता है, जो पिछड़े दलित और अल्पसंख्यक आदिवासी भाई बहन हैं, चाहे वो दिल्ली में हो चाहे लखनऊ में है, तुरंत बीजेपी को छोड़ दें।
दोस्तों, क्या anupriya patel वाकई एनडीए छोड़ देंगी? क्या इसीलिए वो इस तरह के बयान दे रही हैं, या फिर कहानी कुछ और है? कहानी यह है कि उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है, उसमें ज्यादा से ज्यादा सीटों पर Anupriya अपनी पार्टी के प्रत्याशी उतारना चाहती हैं, या फिर कहानी कुछ और है? कहानी क्या यह भी है कि anupriya patel narendra modi की सरकार में प्रमोशन हासिल करना चाहती हैं। उनको लगता है कि 2014 से लेकर अब तक वो राज्य मंत्री बनकर ही रह गई हैं, तो अब वो कैबिनेट मंत्री बनना चाहती हैं या फिर अपने पति के लिए कुछ बड़ा चाहती हैं उत्तर प्रदेश में। क्या Anupriya को आशीष पटेल के लिए पीडब्ल्यूडी विभाग चाहिए? चर्चाएं इस बारे में भी हो रही हैं दोस्तों, और कहा जा रहा है कि anupriya patel इसी वजह से पूरी की पूरी बीजेपी पर, yogi adityanath की सरकार पर और narendra modi और अमित शाह पर अपने बयानों के जरिए दबाव बनाकर अपनी बातें मनवाने की कोशिश कर रही हैं। anupriya patel को यह भी लगने लगा है कि पीडीए, जिसकी बात अखिलेश यादव कर रहे हैं, पीडीए के साथ कई जातियां इंडिया गठबंधन के पक्ष में चली गई हैं और अगर ऐसा ही रहा तो anupriya patel के लिए 2027 का चुनाव बेहद मुश्किल हो जाएगा और शायद anupriya patel अपनी सियासत को, अपनी राजनीति को, अपनी पार्टी को बचाने के लिए भी एक सेफ गेम खेल रही हैं। दोस्तों, ये खबर आप मेरे साथ ulta chasma uc पर देख रहे थे। मेरा नाम चंद्रकांत है।